दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डीटेल बात चीत करेंगे करेंट फैर्स जो की 14 जुलाई से सबutz भी महत्यकुन atrip करेंगे और साथ ही दोस्तों हम उन मुद्दों पर बात करेंगे जो हमारे लिए आज कि मधकूर करेंट फैर्स दोस्तों इस पूरे णीज गो पढ़ने के Day MCQ आज से पूछा जाएगा आप सभी लोग जो है इसमें जरूर पार्टिसिपेट करें वीडियो में अंतक बने रहें इसमें धेर सारे और भी इंफर्मिशन है जो आपको मैं अलग से दूंगा नमस्कार दोखतों मैं धरनजय सिंग आप सभी का स्वागत करता हूँ करेंट एफेर्स की सुबह की क्लास में वेरी गुड मॉर्निंग सभी को सभी को सभी की राम राम कैसे हैं आप सभी लोग चलिए आज पहली न्यूज जो है हम देखते हैं आज की प्रमुख न्यूज में Association of Ward Election Bodies काटी जिना में इसका घाटन किया गया इसमें आपने जो Chief Election Commissioner है आपके राजीव कुमार जी वो पार्टिसिपेट किये क्या-क्या महत्पूर बाते हैं ये जो Association है एक संग है Ward Election Bodies Association संग है जो वह पूरी दुनिया भर के प्रमुख जो देश है जो लोग कांत्रिक दे देने के लिए especially transparency in elections को बढ़ावा देने की बात करता है तो चलिए देखते हैं इसको डीटेल में क्या है जुलाई 2023 में विश्व चुनाव संग की अंतरास्त्रिय बैठक कायोजन जो है कोलंबिया के काट जिना में किया गया काट जिना जो है वो कहां पर है दोस्तों कोलंब कोलंबिया किस महादीप में पढ़ता है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे महादीप में किस पढ़ता किस महादीप में पढ़ता है और यहां की राजधानी क्या है इस सम्मेलों का विश्व चुनाव 2023 की चुनावतियां पर एक वैसिक परिपेक्ष था ठीक है अब यह आप याद रखेंगे कि रीजनल जो एलेक्शन्स होते हैं छेत्री चुनाव जो होते हैं उनमें चैलेंजिस क्या क्या है इस पर एक बैठक हुई थी वैसिक बैठक इसकी थीम थी इस बैठक में भारत का प्रतनी थी तो मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने सदस्य है भारत भी इसका सदस्य है और आप विश्व चुनाव निकाय संग जिसकी अभी बैठक जो है अंतरास्टी इस तरपर बैठक कहां पर हुई कार्टे जिना में हुई इस टॉपिक से संबंदित कुछ प्रस्ण भी मैं पूछता हूँ आप सभी लोग जो है कमेंट इस ब्रेक्स को इसका उत्तर जरूर दिया करें चलिए दूसरा महत्पोंड हमारा आज की जिसमें इंड्रेशनल टेंपल कंबिंशन एक्सपो वारांसी में अंतरास्तिय मंदिर जो convention और expo आयोजित क्या जा रहा दोस्तों इसमें जो है जो बड़ी समस्या है इस समय भारत में जो crowd management crowd management क्या हो दोस्तों भीड प्रबंधन उसको लेकर के solid waste management जो होता है तीर थस्तरों पर जो बहुत सारी गंदगिया फैल रही है उनको लेकर के RSS Chief मुहन भागवत इसके head इसको घाटन करेंगे और इन सभी जो detail मुद्दे हैं इसपेसली जो crowd management and solid waste management है उस पर detail बातचीत की जाएगी तो चलिए इसको detail में देखते हैं क्या है और क्योंकि ये वारानसी में हो रहा है इसलिए हमारे परिक्षाओं के लिए उत्तरप्रदेश की परिक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा मत पूर्ण हो जाता है चलिए detail में देखते हैं दोस्तों अंतराश्टी मंदर सम्मेलन और एक्सपो वारानसी अंतराश्टी मंदर और एक्सपो का आयोजन उत्तरप्रदेश के वारानसी में किया जाएगा यह सम्मेलन 20 से 24 जुलाई 2023 के मदर जित किया जाएगा यह विशु का सबसे बड़ा अंतराश्टी मंदर सम्मेलन और एक्सपो होगा यह सम्मेलन का आयोजन टेंपल कनेक्ट जो इंडिया की एक संसा है मैंने बताया कि क्राउड मैनेजमेंट बइसिक इंस्थर सक्चर है अभी देखे काशि विश्वनाद जो मंदिर है उनको लेकर के काफी विवाद चल रहे है और उसमें एक विवाद और था, कि वहाँ पर टिकट जो है, बहुत महंगा लिखाया जाता है, महंगा हो गया था, अलकि उसमें बाद में खंडन किया गया, दूसरा यह है कि वहाँ पर VIP कल्चर है, VIP कल्चर यानि कि VIP लोगों के लिए अलग मार्ग है, अलग लोग जो है उसक पैसे, उसका ट्रस्ट का पैसा जो है, वो कहाँ-कहां यूज होता है, किस प्रकार से यूज होता है, और वो हिंदू कम्यूनिटी के डेवलप्मेंट में यूज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसको देखने की जरूवत है, अंतराष्टी है, मंदिर, संब्लन और एक्सपो जो है इसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं जितने भी टेंपल हैं उनके इंफ्रासक्चर डेवलप्मेंट उन्हों पर सुविधाएं एट लिस्ट डेवलप किये जाएं और हिंदू कम्यूनिटी जो है जिस मंदिर में चड़ावा देती है जो भी दान करती है वह उसके विकास में लगना चाहिए पैसा ये इन सारों का इन सारी चीजों का क्या है प्रबंधन होना चाहिए दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे कुछ कोर्स में आप एड्मिशन ले सकते हैं दोस्तों हमारा एसे राइटिंग का कोर्स है जो कि बहुत ज़्यादा मौत पूंट रहता है आपके सभी परिक्षाओं के लिए आप इसको वीकली एक दो ऐसे लिख करके तयार कर सकते ह है तो यह मात्र है 1050 से और यह कुछी दिनों के लिख सार्थक टेस्तिरी चाहिए जा रहा है जिसमें 2800 फूल टेस्क लिए जा है जिस पांच हिंदी दोस्तों हमारे एक foundation batch है जो कि RO-RO PCS सभी के लिए है और जितने भी exam UP PCS के होते हैं सभी exams को यहाँ पर cover किया जाता है 5,130 मातर इसकी फीज है और दोस्तों यहाँ पर pre-commence batch जो है वो हिंदी मेडियम में है RO-RO के लिए वो उसकी फीज मातर 283 है RO की जो vacancy है RO की vacancy बहुत सारे लोगों का message आ रहा है कि RO की vacancy कब आएगी RO की vacancy दोस्तों आप ध्यान रखेंगे कि जुलाई last तक जो है यह मामला जो समकक्षता का था वो समकक्षता का मामला तौल हो जाएगा या तो जुलाई last में या अगस्त फर्स्ट वीक में तीक है तो इस पर आप लोग तैयारी शुरू कर दें अपनी 75 जो है crash course है दोस्तों जिसमें mains के साथ साथ जो है आपके 200 प्लस live recorded classes आपको मिल जाएंगे से IR हो गया science check हो गया इस पर सारे notes हमारे तैयार हो रहे है नोट्स को जल्दी आपके साथ सामने publish किया जाएगा और आप सभी के बीच जो लोग भी मुख पर इस बार लिख रहे हैं उनके लिए यह काफी helpful रहेगा जो लोग नहीं भी लिख रहे हैं वो लोग भी कैसे त्यारी करें इस पर जरूर ध्यान देना चाहिए आपको दोस् प्रसक्षण स्कूल FTS तमिल नाडु में पहली बार खोला जा रहा है जुलाई 2023 में नागरिक उड्यन महान इदेशाल है डीजी सी है जिसको बोलते हैं तमिल नाडु में उडान प्रसक्षण स्कूल को स्थापित करने की मंजूरी की प्रदान की अब किस जिले में और किस शहर में लगेगा भी यह डिसाइड नहीं हुआ है यह देश का 36 उडान प्रसक्षण स्कूल होगा इसकी अलमा यह तमिल नाडु का पहला उडान प्रसक्षण स्कूल भी होगा इसकी स्थापना एयर ट्रेनिंग और्गनाजेशन प्राइबेट लिमिटेड द्वारा की जा अनुभव भी दिया जाएगा जो चात्रों को एक अच्छी सच्छा प्रदान करने जो उन्हें गतिशील विमानन द्योग के लिए तयार करेगी तो आपको पता हिए कि आविएशन इंडस्ट्री जो है वो काफी फ्रूट्फुल है भारत में और तीजी से डेबलप हो रही उडान जो हमारी इसकी में उडे देश का आम नागरिक यह जो है काफी इंपॉर्टेंट हो रही है रीजिनल जो कनेक्टिविटी डिबलप करने के लिए और छोटे-छोटे शहरों में भी अब वायुयान या जो हैलिपैड जो है हवाई-पट्टी जो है वो खोली जा रही की सबसे महतपूर्ट न्यूज मॉल्टी डैमेंशनल पावर्टी इंडेक्स MPI जो है इसमें एक बड़ी खबर यह आई है कि भारत पिछले कुछ वर्सों में 50 प्रतिसत अपनी गरीबी कम करने वाला प्रमुख देश रहा है और यह गरीबी का आंकड़ा जो है क्या है क्या MPI में MPI में क्या क्या चीजे देखी जाती हैं दोस्तों इसमें केवल हमारी जो कैलोरी मानक है उसको ही नहीं देखा जाता हेल्थ एजुकेशन और भी बहुत सारी चीजे देखी जाती है तो क्या भारत के गरीबी आंकड़ों में सचमुझ में कमी आई है इस पर हम लोग ड मानव विकास पहल अब यह देखे एंडी सी यूनाइट नेशन यूनडीपी डेवलेप्मेंट प्रोग्राम यूनडीपी ये और ऑक्सफोर्ड गरीबी और मानव विकास पहल ने बहुँ आमी गरीबी सुचकांग जारी किया हैं इस रिपोर्ट के अनुसार दो हजार पांच में बहु आयामी गरीबी 55.1 प्रतिसत से घट करके 16.4 प्रतिसत हो गई है जो कि बहुत बड़ा आंकडा है और यह आप देख सकते हैं कि भारत की ये किस प्रकार से उपलब्दी है और इसके साथ भारत के साथ-साथ 25 देश और भी हैं जिन्होंने 15 वर्सों के भीदर अपन to no poverty को भी promote कर रहे हैं यानि कि उसमें सुधार कर रहे हैं बहु आयामी गरीबी सुचकांग स्वास्तसिक्षा और जीवनस्तर इसमें देखे क्या क्या है आपके बहु आयामी गरीबी सुचकांग में health है education है और lifestyle है इन तीनों को count किया जाता है यह सुचकांग पहली बार 2010 म जारी किया गया था HDI एक अलग सूचकांग है MPI एक अलग सूचकांग है ठीक है इस पर प्रस्म कई बार हमारी UPSC और UPPSC परिक्षाओं में पूछा जा चुका है तो इसको आप डीटेल में याद रखेंगे क्या मानक हैं कैसे प्यार किया जाता है इसको भी आप जरूर डीटेल में देखते हैं दोस्तों हमारे मनीय रक्षा मंत्री राजनाज सिंध्जी ने उद्धाटन किया किया marking ऐह कुअ कि दूस्थान अरोंटPassóc मलेशिया में यानि हिन्न हमीट वापिस मलेशिया में खोल आ गया है दूड़ाई 2023 में B categories एक आ जो है, हिंदुस्तान Aeronautic Limited H.A.L. ने मलेशिया में अपने छेतरी का रियाले का उधगातन किया, H.A.L. का या छेत्री कारेले मलेशिया की राजधानी कुवालालमपूर में खोला गया छेत्री कारेले का उधगाटन केंद्री रक्षामंत्री राजनाज सिंग ने किया यह कारेल है दक्षडपूर एशियाई छित्र के स्थाफ हेल के साज़दारी के केंदर के रूप में कारे करेगा हिंदुस्तान एरोनाटिक लिमिटेट के स्थाफना का हुई थी 1940 में हुई थी और यह भारत की नौरतन कंपणियों का दर्जाए भारत में जो नौरत कंपणियां है उन में से एक है तो आप यह चीजें याद रखेंगे यह कंप्लीट आज की करेंट अफैर से दोस्तों और आज का जो एक किस्टन जो मैं आप से पूछूंगा यह हमारे सब्सक्राइब कर सकते हैं यह सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ इस पूरे न्यूज को डीटेल में पढ़ने के लिए आप हमारी वेब साइट पर भी जा सकते हैं इसके PDF के लिए हमारे आप डाउन्लोड करें प्रश्न क्या है दोस्तों और यह राज्य की पहली अल्टरा सूपर क्रेटिकल यूनिट है अब यह बड़ा ही इंप्रेंट है अब जो भी चीजे मैं पढ़ाता हूं आप अगर उसे ध्यान से देखें यह कल के वीडियो से प् इसका उत्तर जरूर कमेंट बॉक्स में आप करेंगे इसमें पूछ क्या रहा है कौन सा कथन सत्य है एक दो दो तीन एक तीन और एक दो तीन बहुत ही महत्तपूर्ण प्रश्न है यह तो यह रही complete जानकारी आज के class की आशा करता हूँ आपको class बहुत पसंद आ रही होगी दोस्तों अगर आपको class पसंद आई हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अपने दोस्तों के भी शेयर करें इसके PDF के लिए हमारा app डाउनलोड करें और साथ ही साथ हमारी website पर जाकर करके इसके complete notes पढ़ सकते हैं website का नाम हमारे दोस्तों www.abhyansivilsurges.com इस पर जाकर के आप detailed classes देख सकते हैं मतलब उसको notes को पढ़ सकते हैं उससे self notes बना सकते हैं हमारे app को डाउनलोड करके यहां से PDF प्राप्त कर सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों मिलते हम लोग अगली class में धन्यवाद